हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पावागर के काली मंदिर में पूजा करने पहुंचे इसके बाद वडोधरा में एक रेली को संभोधित भी किया पीएम दो दिवसी दोरे पर गुजरात पहुंचे हैं वे राज्य को 21,000 करोड रुपे की विभिन परियोजनाओं की सौगात देंगे प्रधान मंत्री मोधी की मा हीराबेन का जनम 18 जून 1923 को हुआ था पीएम की मा के जनम दिन के अफसर पर उनके ग्रहनगर वडनगर में धार्मिक कारिकरम आयोजित किये जाएंगे और उनके लंबे जीवन और स्वास्ते की प्रातना की जाएगी रायसन शेत्र में 80 मीटर लंबी सडक का नाम बदल कर पुझे हीराबा मार्क किया जाएगा परिवार ने जगरनात मंदिर में भंडारे की भी योजना बनाई है बाद में प्रधान मंद्री मोधी आज पावगर के काली मंदिर में पूझा अर्चना करने पहुँचे उन्होंने मंदिर में ध्वजा रोहन भी किया जानकारी के अनुसार मंदिर में 500 साल बाद ध्वजा रोहन किया गया है इस मंदिर से खुद उनकी आस्था जुड़ी हुई है इस मंदिर में देवी के दर्शनों के लिए भक्तों को रोपवे का सारा लेना पड़ता है क्योंकि ये मंदिर परवत परिस्तित है इसके बाद धाई सो सीडिया चड़ने के बाद माता के दर्शन होते हैं प्रधान मंत्री ने आज सुबह पावागड में काली मंदिर में पूजा की इसके बाद वे विरासतवन की यात्रा करेंगे दोपहर को वडोद्रा में पीएम गुजरात गोरव अभियान में हिस्सा लेंगे इस दोरान वे 16,000 करोड से अधिक की रेलवे पर योजनाओं का उद्गाटन और साथ ही शिलान न्यास भी करेंगे वे आज गुजरात के इंद्रिये विश्व विद्याले का शिलान न्यास और मुख्य मंत्री मात्र शक्ती योजना की भी शिरुवात करेंगे जागरुख टीवी के लिए गांधी नगर से खास रिपोर्ट